हेलो साथियों, नमस्कार। तो दोस्तों हम लोग देखते हैं अपनी टेस्ट सीरीज जो हम लोग सॉल्व कर रहे थे Khan Sir की एक बेहतरीन संस्था KGS IAS की, जो शुद्ध रूप से हिस्ट्री की टेस्ट सीरीज है। दोस्तों ये चौथी टेस्ट सीरीज थी हम लोगों की, इसके पहले हम लोग तीन टेस्ट सीरीज कर लिए थे। ये जो चौथी टेस्ट सीरीज है हिस्ट्री की, इसका पहला पार्ट हमने कर लिया था। जब मैं बताया था आपको, आपको बताया था कि ये UPPCS, UPPSC की ये टेस्ट सीरीज है जो आपके UPPCS और RO/ARO की दोनों की कंबाइंड टेस्ट सीरीज है। बहुत बेहतरीन, बहुत ही दमदार हिस्ट्री के प्रश्न हैं। हिस्ट्री के दोस्तों वेटेज सबसे ज्यादा होता है। आप लोग अगर कोई भी पेपर उठा के देखेंगे, RO/ARO का हो, पीसीएस का हो, आपको अधिकतम सबसे ज्यादा आपको हिस्ट्री का ही वेटेज मिलता है। तो इसका हम लोग आधा पार्ट कर लिए थे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए इसके लिए हम लोग इसको आधा पार्ट कर लिए थे पहले पार्ट में, और आज हम लोग इसको इसी का हम लोग सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं। आज हम लोग इस टेस्ट सीरीज को खत्म करेंगे और इसके बाद हम लोग की जो पांचवी टेस्ट सीरीज आएगी वो जियोग्राफी की आएगी। तो इसके पहले दोस्तों हम लोगों ने सभी कर लिया था, Current Affairs की कर लिया है और यूपी स्पेशल की कर लिया है और बाकी अन्य सब्जेक्ट पॉलिटी की कर लिया है। तो बाकी जो KGS IAS की है उसके हमारी आज चौथी खत्म हो जाएगी, पांचवी हम लोग जियोग्राफी के लेकर आएंगे, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक हैं, ऐसे प्रश्न हैं, जैसे आप इस टेस्ट सीरीज का, जैसे हिस्ट्री का आपने पूरा अच्छे से सॉल्व कर लिया तो आपको हिस्ट्री का हर एक कोना वो पता हो जाएगा, जहां से प्रश्न बनते हैं, जहां से प्रश्न आते हैं, तो आपको सारी चीजें के पता लग जाएगी। आपको इस बात का आइडिया लग जाएगा कि कैसे प्रश्न बनते हैं, कैसे प्रश्न आते हैं, कहां से बनते हैं, हमें क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है। क्योंकि दोस्तों पढ़ते तो सभी हैं, जो बच्चा ये समझ गया कि हमें छोड़ना क्या है, जो छोड़ना सीख गया वो समझ लो जो उसकी मेहनत जो होती है, आधे मेहनत में उसकी तैयारी दुगनी हो जाएगी। तो दोस्तों अभी हम लोग व्यस्त थे, इधर धरना प्रदर्शन था, उधर हम लोग व्यस्त थे, तब हम लोग हो गए हैं। हालांकि दोस्तों सरकार का ये आधा अधूरा निर्णय आया है, क्योंकि उन्होंने पहले दिन जब पीसीएस, पीसीएस के लिए सुनाया और अगले दिन पीसीएस वाले नहीं गए और बचे RO/ARO वाले थोड़े से बचे थे उसके अगले दिन, तो प्रशासन ने उनको काफी बलपूर्वक उनको भगा दिया। तो एक दिन अगर ये पीसीएस वाले और रुक गए होते तो ये RO/ARO वालों का भी शायद कल्याण हो सकता था। तो चलिए, उन्होंने एक कमेटी बनाकर एक लॉलीपॉप दे दिया है कि हम कमेटी बनाए हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्या होता है। थोड़ी सी क्या होता है कि बांटो और राज करो जो अंग्रेजों की नीति थी वो सरकार कामयाब हो गई उसमें, तो हम लोग क्या कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसका सेकंड पार्ट देखते हैं क्या है हमारा, कहां तक पहुंचे थे।
तो दोस्तों हम लोग यहाँ क्वेश्चन नंबर ये पैंसठ तक हम लोग कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर ये पैंसठ तक पहले वाले टेस्ट सीरीज में हम लोग यहाँ कर लिए थे। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर ये छाछठ वाला देखने जा रहे हैं। मैचिंग वाला प्रश्न है, मिलाने वाला, बहुत बेहतरीन, बहुत ही लाजवाब मिलाने वाले जो प्रश्न होते हैं दोस्तों, उसमें आप एक ही प्रश्न में चार चार फैक्ट आपको सीखने को मिल जाता है। इसलिए टेस्ट सीरीज वाले ज्यादातर आपको मिलाने वाला प्रश्न बनाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे, एक तरफ आपको कुछ साहित्य दिया है पहली सूची में, दूसरी सूची में आपको दे दिया है रचनाकार, किस साहित्य के कौन से रचनाकार हैं, वो मिलाकर कौन सा सेट हमारा बन रहा है विकल्प में, उसे हम बता दें। तो यहाँ आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, देख रहे हैं आप लोग तबकात ए नासरी। तबकात ए नासरी के रचनाकार कौन है दोस्तों? इसके रचनाकार मिनहाज उस सिराज है। ये तो आप लोगों को क्लियर होगा, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है ये। तो ये आपको आ, आता ही होगा क्योंकि बहुत सारे फैक्ट में, बहुत सारे क्वेश्चन में इसको पूछा गया है। और दूसरी बात दोस्तों, यहाँ आपको ये ये भी आता होगा, तारीख ए फिरोज शाही, ये किसने लिखा है इसको? जियाउद्दीन बर्नी ने लिखा है इसे। तो ये हो गया, तो ये दोनों तो आपको आता ही होगा, कंफर्म है। तो बी वाला एक पर गया और आपको डी वाला तीन पर जाना चाहिए। तो बी वाला एक पर और डी वाला तीन पर, तो इस हिसाब से आपको देख रहे हैं ए वाला होना चाहिए, विकल्प नंबर ए। अब हम कह सकते हैं कि ए वाला हमारा जो है वो दो पर आएगा। ताजुल मासिर हसन निजामी लिखा है, और एक आप यहाँ जो मिफ्ताह उल फुतूह ये अमीर खुसरो ने लिखा है। तो ये आपका पहला वाला सेट बन रहा है, ये वाला। आगे चले हम लोग, तो दोस्तों हम लोग क्वेश्चन नंबर ये 67 देखते हैं। 67 में दोस्तों आपको क्या कह रहा है, रजिया सुल्तान के बारे में आपको दो कथन दे दिया है। तो रजिया के बारे में दो कथनों को पढ़कर हमें कथनों को सही से पढ़ना है और उसको सही से हमें उत्तर देना है। तो हम लोग अगर यहाँ पर पहला वाला ये कथन पढ़ते हैं तो कह रहे हैं रजिया ने लखनौती से देबल तक अपना नियंत्रण स्थापित किया था। तो यस दोस्तों बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये ये लखनौती कहाँ है? ये लखनौती जो है आपके ये पश्चिम बंगाल का जो आधुनिक गौड़ जिला है वहां पर है, और ये देबल जो पाकिस्तान में सिंध है वहां पर एक बंदरगाह हुआ करता था, तो वहां तक है, यानी पश्चिम बंगाल से पाकिस्तान तक के अपना नियंत्रण स्थापित किया था। तो ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहे हैं रजिया के बाद दिल्ली की गद्दी पर अलाउद्दीन मसूद शाह ने बैठा था। तो नहीं दोस्तों, ये नहीं बैठा था, ये बहराम शाह करके एक था, बहराम शाह, तो ये बैठा था, तो ये इसलिए ये दूसरा वाला गलत हो गया। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं अब हमारा केवल एक सही है, यानी बी सही है। यहाँ पर ये सड़सठ वाले में बी सही है। अगर हम लोग ये क्वेश्चन नंबर ये अड़सठ वाले में देखते हैं। तो ये अड़सठ वाले में आपसे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पर, तो क्या कह रहे हैं, वर्ष 1920 में, वर्ष 1920 में स्थापित हंटर समिति का प्राथमिक उद्देश्य क्या था? तो आप लोग मालूम होगा दोस्तों, बहुत ही पॉपुलर घटना थी तो उस समय की, जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड, तो उसमें जो मारे गए थे तो उसमें एक हंटर समिति बनाई गई थी। तो हंटर समिति का क्या उद्देश्य था दोस्तों, कि उस घटना की जांच करना, क्या हुआ था, मतलब कैसे हुआ, क्यों हुआ, इस बारे में। तो अमृतसर, पंजाब के अमृतसर में जो वही हिंसा हुई थी जलियांवाला बाग हत्याकांड, उसकी जांच के लिए। तो बी वाला यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा। आगे देखें ये, तो हमारा ये अड़सठ का जो होना चाहिए वो बी हो जाएगा। आगे देखें हम लोग सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन में दोस्तों क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध ग्रंथ मुख्यतः बौद्ध धर्म के दार्शनिक विषयों और सिद्धांतों पर आधारित है? तो दोस्तों आप लोगों को मालूम होगा बौद्ध धर्म में जो है मतलब तीन पिटक है, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। तो इसमें आपको ये सब चीजें मतलब आपसे अलग-अलग चीजों के बारे में उसमें बताया गया है। तो इसमें आपको क्या कह रहा है ये बताना है, दार्शनिक और उससे सिद्धांतों के बारे में। तो बुद्ध के सिद्धांतों के बारे में जो बताया गया है दोस्तों, बुद्ध के जो सिद्धांतों के बारे में बताया गया हो, अभिधम्म पिटक के बारे में बताया गया है, दार्शनिक और उनके सिद्धांत के बारे में। और यहाँ पर ये विनय पिटक में जो संघ का नियम कानून था उसके बारे में बताया गया है, ये इसके बारे में। तो यहाँ पर आप लोगों ने इसके बारे में जाना होगा। और यहाँ जो सुत्त पिटक है, बुद्ध के जो है उपदेश जो है वो बुद्ध के उपदेश ये इसमें है। तो इन सबको याद रखें, कोई भी आपसे अगर ये पूछ लेगा तो आप जो है ये मतलब वो ना होइएगा। तो इसमें नियम है, संघ का नियम, किसका नियम, संघ जो वहां पर मठ था उसका नियम था, ये उपदेश था। अभिधम्म पिटक में तो यही है दार्शनिक और सिद्धांत के बारे में। आगे हम लोग देखें 69 का हो गया हमारा, 70 वाला देखते हैं इसमें क्या है दोस्तों, बहुत ही पॉपुलर प्रश्न है। एक एक प्रश्नों को दोस्तों आप लोग अगर बहुत सारे जो लोग होते हैं वो वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, वो छोड़ देते हैं, इसलिए उनको बहुत सारा फैक्ट कंसेप्ट चीजें पता नहीं हो पाती हैं। तो हम लोग देखते हैं यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन नंबर ये जो 70 है, तो इसमें कह रहे हैं कि प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस, प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के संदर्भ में कौन सा कथन हमारा सही है, उसको पढ़कर बताइए कि कौन सा उत्तर हमारा सही होगा, कौन सा विकल्प। तो चले हम लोग देखते हैं। इसकी घोषणा 16 अगस्त 1946 को हुई थी। यस दोस्तों, इसकी घोषणा जो है मुस्लिम लीग ने जब सरकार से बाहर हुई तो वह जो है एक कलकत्ता में हड़ताल किया और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाने की घोषणा किया। जब वो सरकार से मतलब बाहर हो गई, मतलब सरकार में शामिल नहीं हुई। और ये ये तो सही है। दूसरा कह रहे हैं क्या दोस्तों, दूसरा इसमें है नोआखली, नोआखाली नरसंहार, बलात्कार, अपहरण और जबरन धर्मांतरण की एक श्रृंखला थी। यस दोस्तों, जब आजादी के बाद जब सब लोग यहाँ जश्न मना रहे थे, अपने गांधी जी यहाँ नोआखली में जो तमाम हिंदू मुस्लिम का दंगा हो रहा था, बलात्कार, अपहरण, ये सब, वहां वो जाकर उस समय जो है ये सब कंट्रोल कर रहे थे। तो दोनों बातें सही है यहाँ, सत्तर का हमारा सी हो जाएगा। आगे देखें हम लोग, ये हमारा क्या हो गया, ये इकहत्तर में, सेवेंटी वन में क्या है, सेवेंटी वन में निम्नलिखित में से एशियाटिक, एशियाटिक, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था दोस्तों, सिंपल सा प्रश्न है, विलियम जोन्स के द्वारा। विकल्प नंबर ए हो जाएगा हमारा, सर विलियम जोन्स के द्वारा। कब किया गया था दोस्तों, तो ये भी आप लोग को बारे मालूम होगा, सत्रह सौ चौरासी में। सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सर विलियम जोन्स ने किया था। कहाँ किया था? यह कलकत्ता में किया था इन्होंने। आगे देखें, हमारा ये क्वेश्चन नंबर ये सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में क्या है, अठारह सौ सत्तावन का जो चिन्हट का युद्ध हुआ था दोस्तों, तो चिन्हट का युद्ध अठारह सौ सत्तावन का ये जो चिन्हट का युद्ध हुआ, तो उसके संदर्भ में कोई दो कथन दे दिया है और बताना है कि कौन सा कथन हमारा मतलब सही कथनों को पढ़कर हमें सही उत्तर देना है। तो देखें, तो पहला वाला आप, आप लोग अगर पढ़ेंगे तो इसमें लिखा है क्या है, इसका नेतृत्व बरकत अहमद और मौलवी अहमदुल्लाह शाह ने किया था। तो यस, ये बिल्कुल सही है। चिन्हट का युद्ध में इसका जो है नेतृत्व जो लीडिंग किए थे इस युद्ध का, तो बरकत अहमद और मौलवी शाह ने किया था। तो आगे देखें, मैं ये कहाँ था दोस्तों, ये जो, जो ये चिन्हट नाम ये जो दिया है ये आपको लेकर इसमें थोड़ा सा ये होगा। चिन्हट कहाँ था दोस्तों, जैसे अवध, जो उत्तर प्रदेश में जो अवध है, तो अवध के पास ही एक एरिया था इस्माइलगंज, वहीं था ये, तो यूपी में ही कह सकते हैं अवध वाला क्षेत्र। तो ये हो गया, पहला तो सही है। दूसरा वाले में इस युद्ध में हेनरी लॉरेंस के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना ने विजय की थी। तो दोस्तों ये बात यहाँ पर ये गलत है, केवल एक हमारा सही है, ये गलत हो गया, क्योंकि दोस्तों जिसमें हेनरी लॉरेंस के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना हार गई थी, ये चिन्हट के युद्ध में ये ब्रिटिश सेना की जीत नहीं हुई थी। यहाँ पर जो लिखा है विजय, विजय नहीं, यह पराजय हुई थी इनकी। तो ये हो गया, ये गलत हुआ हमारा, यहाँ पर केवल ए सही हुआ, ए वाला में। आगे देखें हम लोग, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं क्या है, servants of India society, servants of India society के संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं, तो कौन सा कथन सही है उसके हिसाब से हमें बताइए सही विकल्प कौन होगा। तो पहला अगर हम लोग पढ़ते हैं तो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था, यस बिल्कुल सही। आगे अगर हम लोग अगला वाला देखते हैं, ये क्या है, इस सोसाइटी का प्रारंभिक उद्देश्य क्या था कि निस्वार्थ कार्यकर्ताओं का एक कैडर तैयार करना, यस बिल्कुल सही, दोनों के दोनों कथन सही हैं। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के संदर्भ में ये दोनों कथन सही हैं, तो इस हिसाब से हमारा विकल्प सी सही होगा। आगे अगर हम लोग देखें ये चौहत्तर वाले में, चौहत्तर वाले में अगर हम लोग देखें तो अहरार आंदोलन, अहरार आंदोलन के संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं, इन्हीं दोनों कथनों में से बताइए कौन सा कथन सत्य है, इसके आधार पर सही उत्तर दीजिए। तो पहला हम लोग देखते हैं इसमें क्या कह रहे हैं, अहरार आंदोलन की शुरुआत हकीम अजमल खान, हकीम अजमल खान, हसन इमाम और अब्दुल गफ्फार खान ने किया था। तो दोस्तों ये कथन थोड़ी सी गलती हो गई यहाँ, ये आपको गलती नहीं, ये गलत जानबूझ के दिए हैं आपको बहकाने के लिए। तो अहरार आंदोलन जो था दोस्तों, इसके जो है आंदोलन की शुरुआत हकीम अजमल खान और हसन इमाम ने किया था। अब्दुल गफ्फार खान तो लाल कुर्ती आंदोलन चलाए थे, ये इसमें शामिल नहीं थे। तो ये बात यहाँ पर ये गलत हो गई, तो कथन एक गलत हुआ। दूसरा वाले में यह एक अहिंसक आंदोलन था जो बंगाल विभाजन के बाद शुरू हुआ। तो दोस्तों ये भी गलत हो गया, क्योंकि अहिंसक नहीं, यह एक हिंसक का रूप ले लिया था, तो यह हिंसक आंदोलन हो गया था। तो इस हिसाब से ये भी हमारा गलत हुआ। तो कह सकते हैं हम हमारा यहाँ डी होना चाहिए, न तो एक न तो दो, ये डी वाला। तो आगे बढ़े हम लोग, देखते हैं हमारा कौन सा सही होगा। तो यहाँ डी हुआ हुआ हमारा ये वाला। तो आगे देखें हम लोग क्या है हमारा ये पचहत्तर में। तो पचहत्तर में हमसे क्या पूछा जा रहा है दोस्तों, यहाँ पर मुंडीमन समिति, तो ये इसका नाम आप लोग कहीं कहीं और पाएंगे, मुडीमैन समिति इसका कहीं कहीं आपको नाम मिल जाएगा। कौन कौन सा दोस्तों, मुडीमैन, मुडीमैन समिति 1924 में जो है इसकी स्थापना हुई थी मुडीमैन समिति की। तो मुडीमैन समिति के संदर्भ में कौन सा कथन हमारा सही है, इसके संदर्भ में हमें उत्तर दीजिए और बताइए कौन सा उत्तर सही है। तो यहाँ पर आपको जो मैंने बताया, ये मुडीमैन समिति की स्थापना 1924 में हुई थी, यस ये पहला सही है। इस समिति का मुख्य उद्देश्य ब्रिटिश भारत और भारतीय रियासतों के बीच विद्यमान आर्थिक और वित्तीय संबंधों की जांच करना था। तो दोस्तों ये बात यहाँ पर गलत हो गई, ऐसा नहीं था। यहाँ पर ये मुडीमैन समिति जो बनाई गई थी इसलिए कि भारतीयों को मतलब ये कितना संविधान जो 1919 में भारत शासन अधिनियम 1919 बना था, तो इसकी जांच करने के लिए कि भारत ने कितना जो है एक तरह से जो है लोकतंत्र में कितना विकास किया है, इसके लिए था। जो उस समय जो समिति मतलब अधिनियम बनाया गया था उसकी जांच करने के लिए एक, एक तरह से था। तो यहाँ पर ये गलत हो गया। तो ये जो कह रहे हैं ये रियासतों के बीच आर्थिक और वित्तीय संबंधों की जांच करना, ये बटलर समिति में ऐसा था। आपको एक बटलर समिति मिलेगा, बटलर, तो बटलर समिति में ऐसा प्रावधान है, इसमें नहीं था। मुडीमैन समिति का यही उद्देश्य था कि लोकतांत्रिक या संवैधानिक विकास कितना हुआ है उसकी जांच करना था। तो ये वाला सही है, ये गलत हो गया, तो ये हमारा केवल सही होगा पचहत्तर का ए। <clears throat> आगे अगर हम लोग देखते हैं यहाँ पर क्या होगा, उन्नीस सौ सैंतीस में, ये सॉरी छिहत्तर वाले में, तो ये क्वेश्चन नंबर ये जो छिहत्तर है इसमें क्या है, इसमें कह रहे हैं कि उन्नीस सौ सत्ता ये उन्नीस सौ वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस में गठित बटलर समिति, देखो बटलर समिति आ गया ना, तो यहाँ पर 1927 में एक बटलर समिति का प्राथमिक उद्देश्य क्या था, तो 1927 में जो बटलर समिति का प्राथमिक उद्देश्य क्या था, तो यहाँ पर जो मतलब बटलर समिति, वो तो मैंने जो मुडीमैन समिति बताया था वो 1924 में बनी थी, और ये बटलर समिति जो है वो 1927 में गठित हुई थी। तो इस बटलर समिति का प्राथमिक लक्ष्य क्या था, तो वही जो मैंने आपको बताया कि भारतीय रियासतों के बीच वित्तीय और आर्थिक संबंधों की जांच करना। तो विकल्प नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा। बहुत बढ़िया। आगे हम लोग देखते हैं सतहत्तर में, तो ये सतहत्तर में हमसे क्या पूछ रहे हैं, एक तरफ आपको पहली सूची में एसोसिएशन दे दिया है, मिलाने वाला प्रश्न है, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है ये। तो एक तरफ थोड़ा सा सेट कर लेते हैं, अब सही है। तो एक तरफ हमें यहाँ पर पहली सूची में कुछ एसोसिएशंस दे दिए गए हैं और दूसरी सूची में उसका गठन वर्ष दिया है। तब हमें बताना है कि कौन सा एसोसिएशन किस वर्ष में गठित हुआ था, इसके बारे में हमें बताना है। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग क्या हमारा होगा, कैसे होगा। तो जो सबसे पहले हमें जो ज्यादा क्लियर है उसी के पास हम लोग चलते हैं, वही हमें बताएगा कि कौन सा हमें कहाँ जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सप्रू समिति थी वह सांप्रदायिक समस्याओं को जो एक सांप्रदायिक समस्याएं थी, उन्हीं पर गांधी और जिन्ना के जो विफलता होने के बाद वो सांप्रदायिक प्रश्न की जांच करने के लिए था, जो सांप्रदायिकता थी उसकी जांच करने के लिए बनाया गया था, ये चौवालीस में बनाया गया था। तो ये डी पर आ जाएगा, यानी डी वाला तीन पर होना, डी वाला चार पे होना चाहिए। आप लोग देख रहे हैं डी वाला चार पर केवल यही है, तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं अब हमारा बी आंसर होगा। तो हमने एलिमिनेशन से पता लगा लिया हाँ हमारा आंसर यही होगा। अब दोस्तों अब जानना हो थोड़ा सा और जानना हो, independence for India league, independence for India league इसकी स्थापना 1928 में हुई थी। कब हुआ था ये? ये इसकी स्थापना 1928 में हुआ था, जिसका उद्देश्य भारत की स्वतंत्रता था। और विटली आयोग इसकी स्थापना 1929 में हुआ था। और पीरपुर तो यहाँ आ जाएगा एक के पास। आगे चले हम लोग अब देखते हैं ये वाला क्या हो जाएगा हमारा। तो यहाँ पर हमारा जो होना चाहिए दोस्तों, दोस्तों गलत हो गया, गलत हो गया, हमने गलत पा लिया, सॉरी, मैंने पहले ही इसको नहीं देखा क्योंकि इसमें भी चार है इसमें भी, तो इस हिसाब से ये नहीं होगा आपका, ये आपका डी होगा, क्योंकि दोस्तों उसमें भी चार था, उसमें हमारी नजर वहां नहीं पड़ी, मैं पहले ही लगा दिया, यही गलती किया, तो ये होगा आपका, ये डी वाला बन रहा है इसके हिसाब से, मैंने मिलाया सही, तो एलिमिनेशन के माध्यम से मैंने थोड़ा जल्दबाजी कर दिया था, तो ये बनेगा आपका, यहाँ पर भी चार है ना डी के पास। आगे देखें हम लोग, तो ये अठहत्तर में क्या है, आपको तेलंगाना आंदोलन के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, इन्हीं कथनों को हमें पढ़कर बताना है कि कौन सा हमारा उत्तर सही होगा। तो इसका नेतृत्व भारतीय कम्युनिटी ये कम्युनिस्ट पार्टी ने किया था। यस, तेलंगाना आंदोलन इसका जो है नेतृत्व किसने किया था? ये भारतीय यानी सीपीआई, भारतीय कम्युनिटी कम्युनिस्ट पार्टी। तो ये वाला तो हमारा सही हो गया। दूसरा में अगर हम लोग पढ़ें तो इस आंदोलन का सबसे महत्वपूर्ण मांग किसानों के ऐसे कभी ऋणों को माफ करना, सभी ऋणों को माफ करना जिसे सामंतों ने छल पूर्वक लगाए थे। तो यस, ये अठहत्तर का हमारा सी हो जाएगा, दोनों के दोनों सही हैं। तेलंगाना आंदोलन के संदर्भ में दोनों बातें सही हैं। आगे हम लोग देख रहे हैं 79 में, तो यहाँ पर एक से बढ़कर एक प्रश्न है, अगर देखेंगे आप लोग एक एक प्रश्नों का अगर मंथन करेंगे तो बहुत सारी चीजें आपको मिलेंगी यहाँ जानने समझने को। तो अच्युत पटवर्धन के संदर्भ में तो अच्युत पटवर्धन के संदर्भ में आपको जो है यहाँ पर दो कथन दे दिए गए हैं और इन दोनों कथनों के पढ़कर हमें बताना है कि कौन सा हमारा आंसर सही होगा। तो चले, तो एक अच्युत पटवर्धन आप लोगों को दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये कौन थे। तो ये दोस्तों मतलब भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। उन्हें सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना किया था, सो, सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की। तो इसको आप लोग जानते होंगे। तो अच्युत पटवर्धन एक भारतीय स्वतंत्रता कार्यकर्ता थे और राजनीतिक जिन्होंने सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना की। यस, यही बात मैंने पहले बताया। और उन्हें विद्रोह के दौरान जहाज जो हमीस नाम, हमीस तलवार नाम की एक जहाज थी, यह एच एम आई एस जिसे हमीस तलवार कहा जाता है, तो भारत उस पर हमीस तलवार नामक जो जहाज थे उस पर भारत छोड़ो लिखने के कारण गिरफ्तार किया गया था, जहां से वे विद्रोह शुरू हुआ था। नहीं दोस्तों, ये इसके लिए भी गिरफ्तार नहीं किया गया था, ये जो है यहाँ पर गलत हो गया। हमीस तलवार जो थी वो दूसरा मैटर था यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में प्रमुख भूमिका निभाई थी और जो है ये इसके लिए उनको गिरफ्तार नहीं किया गया था। तो केवल एक हमारा सही होगा, 79 का ए। आगे अगर हम लोग देखें, ये 80 वाले में क्वेश्चन नंबर जो 80 है हमारा, काजी नजरुल इस्लाम के संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं। इन्हीं दोनों कथनों को पढ़कर हमें बताना है कि कौन सा हमारा उत्तर सही होगा विकल्प। तो पहला अगर हम लोग पढ़ते हैं तो उन्होंने कह रहे हैं कि यानी काजील, काजी नजरुल इस्लाम ने एक नई पत्रिका चलाया जिसका नाम उन्होंने नवयुग रखा। तो नवयुग पत्रिका की उन्होंने शुरुआत किया। तो क्या ये सही है? यस, बिल्कुल सही, ये सही है। और वे खिलाफत संघर्ष के आलोचक बन गए थे, जो वे खिलाफत तो चला था मुसलमानों का एक, तो खलीफा के पद वाला मैटर में आप लोग जानते होंगे 1919 में, तो खिलाफत संघर्ष के आलोचक बन गए थे और इसे खोखला धार्मिक कट्टरवाद की संख्या दी थी, यस संज्ञा दी थी। तो विकल्प नंबर हमारा दोनों हो जाएगा सही, ये सी हो जाएगा। तो काजी नजरुल इस्लाम के संदर्भ में दोनों बातें सही हैं। आगे अगर हम लोग देखें, ये 81, 81 में क्या है हमारा, तो निम्नलिखित में से समाज, निम्नलिखित में से सुधारक अखबार किसने शुरू किया था? तो दोस्तों सिंपल सी सुधारक अखबार गो, गो, गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था, गोपाल कृष्ण गोखले। तो विकल्प नंबर बी। बयासी में, तो बयासी में दोस्तों देखें हम लोग यहाँ क्या है, बहुत ही अच्छा प्रश्न।
तो क्या कह रहे हैं हम लोग देखते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर आपको एक तरफ क्रांतिकारी आंदोलन के मामले में जो संगठन बने थे वो दिया है और वो कब बने थे, दूसरी सूची में उनका वर्ष दिया है। तो दोस्तों इसके बारे में हम लोग बहुत ही अच्छे से जानते हैं। ये जो मित्र मेला, मित्र मेला ये बना गया था, ये एक संगठन था ये जो मित्र मेला, तो ये बनाए थे वी डी सावरकर ने, जो हर बार जब भारत का में कहीं चुनाव होता है तो वी डी सावरकर जरूर याद कर लिए जाते हैं। तो 1899 में वी डी सावरकर ने नासिक में इसकी स्थापना किया था मित्र मेला का। तो निन्यानवे कहाँ है, यहाँ ये हो गया। उसके बाद दोस्तों अनुशीलन समिति बनी थी, ये प्रमथ नाय ने, प्रमथनाथ एक नाम के एक व्यक्ति थे, 1902 में अनुशीलन समिति की स्थापना किया था। तो ये कहाँ है, ये यहाँ आ जाएगा। तो ए वाला एक पर गया, बी वाला तीन पर, तो इस हिसाब से हमारा ए बनेगा क्योंकि ऐसा यही, यही दिख रहा है। तो दो ही से हमने उत्तर पा लिया। अब हम तीसरा कम कर सकते हैं, ये चार पे इसको रखेंगे। जुगांतर, जुगांतर की स्थापना कब हुआ था, यु, इसे जुगांतर या युगांतर, युगांतर भी कहते हैं। 1906 में बंगाल में हुआ था, बंगाल विभाजन के दौरान। तो ये यहाँ आ जाएगा। और एक आपका बचा है बारिसाल संयंत्र, ये 1913 में इसका हुआ था। तो ब्रिटिश औपनिवेशिक अधिकारियों द्वारा जो बंगालियों के खिलाफ चलाया गया मुकदमा था उसके खिलाफ। आगे देखें, ये तिरासी में, तिरासी में हमें देखें क्या बन रहा है यहाँ। रामोसी विद्रोह के संदर्भ में हमें कुछ कथन दिए गए हैं। तो रामोसी विद्रोह जो अठारह सौ उन्यासी में हुआ था, तो कभी कब हुआ था रामोसी विद्रोह, अठारह सौ उन्यासी में। तो इसके संदर्भ में कौन सा कथन सही है, हमें सही उत्तर देना है। तो पहला अगर हम लोग पढ़ते हैं तो क्रांतिकारी समूह रामोसी का गठन वासुदेव बलवंत फड़के ने किया था। तो यस, ये बातें यहाँ पर बिल्कुल सही है। बलवंत फड़के ने ही रामोसी विद्रोह 1879 में जो हुआ था वही किया था। ये क्रांतिकारी समूह था। दूसरा हम लोग कह सकते हैं, दूसरा क्या है, इस समूह ने अपने मुक्ति संघर्ष के लिए धन प्राप्त करने के लिए अमीर अंग्रेज व्यापारियों पर छापा मारा करते थे, या कह सकते थे अमीर अंग्रेजों जो व्यापारी होते थे उनको लूटते थे। तो यस, दोनों बातें सही हैं। तो हमारा यहाँ सी हो जाएगा आंसर रामोसी विद्रोह के संदर्भ में। आगे हम लोग अगर देखते हैं चौरासी में, तो सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों यहाँ, अठारह सौ उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ नौ में जो अलीपुर बम परीक्षण महत्वपूर्ण था क्योंकि इसके लिए अंतर्गत शामिल था। तो 1909 में अलीपुर बम परीक्षण महत्वपूर्ण क्यों था, इसके अंतर्गत क्या शामिल था? तो दोस्तों आप लोग इसके बारे में जानते होंगे, खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी द्वारा एक ब्रिटिश मजिस्ट्रेट की हत्या करने का प्रयास किया था, उन पर बम फेंका था। तो ये जो खुदीराम बोस जो थे दोस्तों, ये जो है पकड़े गए थे और प्रफुल्ल चाकी जो है ये सुसाइड कर लिए थे। तो ए वाला हमारा हो जाएगा, चौरासी का ए आंसर होगा। आगे हम लोग देखें पचासी में, तो चौरासी का हमारा हो गया। हम लोग पचासी में देखते हैं क्या है। तो यहाँ हमें सूर्यसेन के संदर्भ में हमें दिया है, किसके संदर्भ में? सूर्यसेन के नेतृत्व में 1930 के चटगांव शस्त्रागार छापे के संदर्भ में क्या महत्वपूर्ण है। तो चटगांव जो शस्त्रागार छापा था दोस्तों, इसके संदर्भ में हमें दिया है। तो चटगांव कहाँ था? ये पश्चिम बंगाल में था। तो इसके संदर्भ में हमें क्या महत्वपूर्ण है, सूर्यसेन के नेतृत्व में 1930 में जो चटगांव शस्त्रागार में छापा मारा गया था, तो क्या था? तो इसके बारे में आप लोग जानते हैं, सिंपल सा प्रश्न है ये। ये अठारह सौ सत्तावन के बाद, अठारह सौ सत्तावन के बाद स्वतंत्रता के लिए पहला संगठित सशस्त्र संघर्ष था। यस, अठारह सौ सत्तावन के बाद उतना बड़ा एक संगठित सशस्त्र मतलब ये था, तो यही था, विकल्प नंबर ये था। तो आगे हम लोग देखते हैं ये क्या है हमारा, ए वाला हमारा आंसर हो जाएगा। तो हम लोग अगर ये 86 वाला प्रश्न देखते हैं तो 86 में हमें देखिए क्या दे रहे हैं। एक तरफ हमें क्रांतिकारी संघ दे दिया है और दूसरी तरफ हमें नेता का नाम दे दिया है दूसरी सूची में। तो कौन से क्रांतिकारी संघ की स्थापना किस नेता ने किया था, तो उसे हमें बताकर मैच कराना है। तो अभिनव भारत, इसको कौन भूल सकता है, अभी मैंने इनकी चर्चा किया था, V D Savarkar, Abhinav Bharat B T Savarkar. और गदर पार्टी को ऐसे बोल सकते हैं लाला हरदयाल, यानी बी वाला दो पर जाएगा, बी वाला दो पर देख रहे हैं कहीं नहीं है, सिर्फ बी में है, बी वाला दो पर, डी वाला चार पर, यही है। तो बी वाला आपका आंसर हो जाएगा छियासी का बी। तो इस हिसाब से अब हम कह सकते हैं ये डॉन सोसाइटी जो थी, ये इसकी स्थापना किसने किया था, सतीश चंद्र मुखर्जी, और एक बचा है free India legion Subhash Chandra Bose. तो अगर हम लोग इसको डेट को अगर बारे में थोड़ा सा देख लें तो अभिनव भारत की स्थापना 1904 में हुआ था।
ये 1904 में। और हम लोग अगर ये देखें गदर पार्टी, इसको तो कौन कौन बोल सकता है 1913 में। और एक डॉन सोसाइटी, डॉन सोसाइटी की स्थापना 1902 और 6 के बीच में हुआ था, तो 1902 और 6 के बीच में। और यहाँ पर एक जो हमारा है free India Legion, free India Legion के बारे में अगर हम लोग बात करें तो 1942 में हुआ था ये, सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में। आगे देखें हम लोग, अब हो गया हमारा बी हो जाएगा आंसर। तो सत्तासी में क्या है यहाँ, तो क्वेश्चन नंबर 87, लंदन स्थित इंडिया हाउस भारतीय राष्ट्रवादियों के लिए मुख्यतः महत्वपूर्ण था। तो लंदन में जो स्थित था, क्या स्थित था? इंडिया हाउस भारतीय राष्ट्रवादियों के लिए महत्वपूर्ण था। क्यों था? आप लोग जानते हैं दोस्तों, श्यामजी कृष्ण वर्मा ने बनाया था लंदन में इंडिया हाउस, स्थापना किया था। तो क्यों महत्वपूर्ण था दोस्तों? यह दोस्तों इसलिए महत्वपूर्ण था ये क्योंकि उपनिवेशी विरोधी समाचार पत्र इंडियन ये जो सोशियोलॉजी का प्रकाशन होता था यहाँ से। तो विकल्प नंबर यहाँ बी हो जाएगा, ये हो जाएगा इसने प्रबंधित उपनिवेशी विरोधी समाचार पत्र जिसका नाम था द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट का प्रकाशन किया जाता था। तो ये हो गया हमारा इंडिया हाउस के संदर्भ में किसकी स्थापना किसने किया था, तो 1905 में किए थे श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। हम अगर 88 वाला को देखते हैं तो देखें 88 वाले में अगर हम लोग देखें तो इसमें आपको कह रहे हैं कि देसी रियासतों से सं, देसी देसी रियासतों में जनसंघर्ष के संदर्भ में तो हमें दिया है कौन सा कथन हमारा सही है और सही उत्तर दीजिए। तो पहला वाला अगर हम पढ़ते हैं तो राष्ट्रीय आंदोलन के लिए देसी रियासतों के लोगों के द्वारा आरंभ किया गया आंदोलन प्रजामंडल के नाम से जाना जाता था। तो यस, बिल्कुल सही। तो हमारा यहाँ पर ये पहला वाला तो सही है। दूसरा वाला अगर हम देखते हैं, उन्होंने पूंजीवाद और उपनिवेशवाद की दोहरी बुराइयों के विरुद्ध लड़ाई लड़ी। तो यस, तो दोनों बातें यहाँ पर ये तो नहीं, ये तो गलत हो जाएगा। दूसरा वाला गलत है, केवल पहला सही है, क्योंकि दोस्तों रियासतों द्वारा शुरू किया गया जन, ये जो प्रजामंडल के नाम जाना जाता है, ये तो सही है। उन्होंने सामंतवाद और उपनिवेशवाद की दोहरी बुराइयां यानी सामंती राजकुमारी के साथ साथ ब्रिटिश प्रशासन के खिलाफ भी लड़ाइयां लड़ी। तो ये वाला हमारा दोहरी बुराइयों के विरुद्ध लड़ाई लड़ी, तो ये दूसरा तो गलत हो गया हमारा, तो केवल एक सही है। तो हमारा यहाँ पर यही सही होना चाहिए। उन्होंने पूंजीवाद और उपनिवेशवाद की दोहरी बुराइयों के विरुद्ध।
ब्रिटिश प्रशासन के खिलाफ लड़ाइयाँ लड़ी। तो ब्रिटिश प्रशासन के खिलाफ लड़े थे तो गलत ही होगा, ये गलत है, ए वाला हमारा सही होगा। तो 89 वाला अगर हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का संस्थापक नहीं है? तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का संस्थापक कौन सा यहाँ पर नहीं है? तो मसानी है, नारायण है, नरेंद्र देव भी है, ये एस ए डांगे नहीं है। तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा, ये डांगे नहीं है। तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, यहाँ पर हम लोग देखें नब्बे वाले में, तो निम्नलिखित में से स्त्री पुरुष तुलना, स्त्री पुरुष तुलना नाम का एक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? तो यहाँ पर भिकाजी कामा, पंडिता रमाबाई, ताराबाई शिंदे, सावित्रीबाई फूले, यहाँ जो चार नाम दिया गया है आपको, तो इसमें पंडिता रमाबाई विकल्प नंबर ये बी होगा, तो यही है स्त्री पुरुष तुलना, तो विकल्प नंबर हमारा यहाँ बी हो जाएगा। आगे हम लोग इक्यानवे वाले में देखते हैं, भारत स्त्री महामंडल, भारत स्त्री महामंडल के संदर्भ में आपको दो कथन दिए गए हैं और कौन सा हमारा सही है ये बताकर हमें पढ़कर समझकर सही उत्तर दें। तो चले हम लोग देते हैं अपना पहला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर 91 का आंसर। पहला में आप लोग देखेंगे तो आपको कह रहे हैं बताओ इसकी, यानी भारतीय स्त्री महामंडल के संदर्भ में कह रहे हैं इसकी स्थापना सरला देवी चौधरानी ने किया था। तो यस, बिल्कुल सही, ये सरला देवी चौधरानी ने ही किया था इसकी स्थापना। इसका एक प्राथमिक लक्ष्य महिला शिक्षा को बढ़ावा देना था। तो यस, दोनों बातें सही है यहाँ, तो दोनों के दोनों बातें सही हैं। ये संगठन ने पूरे भारत में महिलाओं को सुधार के लिए, जैसे लाहौर, इलाहाबाद, दिल्ली, कराची, अमृतसर, अन्य जगहों पर इसका कार्यालय खोला था। तो दोनों बातें सही हैं, तो सी हमारा आंसर होगा। तो बानवे में हम लोग अगर देखते हैं तो इसमें कह रहा है कियांग नोंग बाह ने, तो कियांग नोंग बाह कुछ चाइनीज क्षेत्र की तरफ के आसपास के क्षेत्रों की तरफ नाम लग रहा है ये। तो कियांग नोंगबाह ने अठारह में जयंतिया विद्रोह का नेतृत्व, जयंतिया विद्रोह का नेतृत्व मुख्य रूप से किसके प्रतिकार में किया गया था? तो किसके प्रतिकार में किया गया था जयंतिया विद्रोह का ये? तो गृह कर के अतिरिक्त आयकर, यानी जो होम टैक्स के अतिरिक्त जो है वो इनकम टैक्स लगाया था, इसके विरुद्ध में ये किया गया था। विकल्प नंबर बी। एक ब्रिटिश अधिकारी था अठारह में, इन्होंने जयंतिया विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो वो क्यों हुआ था? उन्होंने होम टैक्स के अलावा ये डायरेक्ट टैक्स, यानी इनका ये जो डायरेक्ट टैक्स है इसको लगा दिया था। तो बानवे का हमारा बी होगा। आगे देखें तिरानवे में, तो तिरानवे में दोस्तों हमसे पूछ रहे हैं कि सूची एक और सूची दो को सुमेलित कीजिए और बताइए हमारा कौन सा सही है। तो सूची वन में आपको स्वतंत्रता सेनानी नाम दे दिया और सूची दो में आपसे कह रहे हैं ये उसके संबंध में, यानी कौन सा स्वतंत्रता सेनानी किस बात से संबंधित है तो उसे मिलाकर हमें बताना है। तो यहाँ पर जो आपको सबसे ज्यादा क्लियर हो उसी के पास पहले जाइए। तो टी प्रकाशम, तो टी प्रकाशम इनका नाम होता है, यहाँ ए टी दे दिया है तो ज्यादातर इनको जगह टी प्रकाशन, प्रकाशम ही कहा जाता है। तो टी प्रकाशम को दोस्तों आंध्र प्रदेश के केसरी के नाम से जाना जाता है। इन्हें एक तरह का स्वतंत्रता सेनानी और उनका जो उपनाम पड़ गया है उसके संबंध में जो बातें कही जाती हैं वही है, तो ये हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों जो कामराज हैं उन्हें किंग मेकर के रूप में, के से कामराज, के से किंग मेकर, तो किंग मेकर कहाँ है? किंग मेकर के रूप में जाना जाता है, यहाँ है। तो सी वाला चार पे आना चाहिए, तो सी वाला चार पर दो जगह है, ए वाला एक पर, तो ए वाला एक पर, सी वाला चार पर, तो कहाँ है ऐसा? ऐसा एक में है, तो यही होगा हमारा आंसर, क्योंकि ए वाला एक पर है और सी वाला चार पर है, तो ऐसा सिर्फ यहीं पर है और कहीं नहीं है। इस हिसाब से अब हम यह कह सकते हैं वेल लोथल नारायण मेनन, तो ये कहाँ जाएंगे? ये एक प्रसिद्ध कवि थे, ये, ये एक प्रसिद्ध कवि थे। बचा एक हमारा ई एम एस नंबूदरीपाद, ये कहाँ के थे? केरल के पहले मुख्यमंत्री थे ये। तो इस हिसाब से हमारा ए सही होगा। तो चौरानवे वाले में अगर हम लोग देखते हैं, हिंदू रीति रिवाजों और संस्कृति को समझने के लिए बनारस संस्कृत कॉलेज की शुरुआत किसने किया? तो जो बनारस संस्कृत कॉलेज शुरुआत किया गया था तो क्यों किया गया था, आखिर अंग्रेज ने क्यों करवाया? क्योंकि उनको भी ये हिंदू रीति रिवाज और संस्कृति को समझने के लिए उन्हें भी चाहिए, क्योंकि एक मीडिएटर भी चाहिए था उनको। तो इसी उद्देश्य से बनाया गया था हिंदू रीति रिवाज और संस्कृति समझने के लिए बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना शुरू किया। तो किसने बनाया? Jonathan Duncan, Warren Hastings, Hastings, Lord Curzon और मैथ्यू मैकाले। तो किसने किया था ये आप लोग जानते हैं, एकदम सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, जोनानाथ डंकन। अगर बीएचयू का पूछे तब आप बता देना मदन मालवीय, मालवीय, मदन मोहन मालवीय और एनी बेसेंट हैं, तो वहां वो कंफ्यूज ना होइएगा इसमें, दोनों बनारस में। तो पंचानवे में अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम।
अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम 1835 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, ये पढ़कर हमें बताइए, सही उत्तर दीजिए। तो पहला अगर हम लोग देखते हैं, इसने कलकत्ता मदरसा और बनारस संस्कृत कॉलेज जैसी प्राच्य संस्थाओं को बढ़ावा देना शुरू कर दिया। तो क्या ये बात सही है, बढ़ावा देना शुरू कर दिया? तो दोस्तों नहीं, ये तो अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम जो आया तो उसमें तो ये कल बनारस संस्कृत कॉलेज था, उसमें क्यों बढ़ावा देगा, इससे इसका कनेक्शन तो नहीं होना चाहिए, गलत हो जाना चाहिए, गलत है। दूसरा क्या है, इस अधिनियम का उद्देश्य उच्च शिक्षा के लिए अंग्रेजी शिक्षण को माध्यम बनाना था। यस, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि ये इसीलिए आया था कि हायर एजुकेशन को इंग्लिश मीडियम में कन्वर्ट करना था, तो बिल्कुल सही, यहाँ पर बी हो जाएगा हमारा। तो छियानवे में हमारा देखते हैं वुड्स डिस्पैच, जिसे शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ये आया था। तो इसके संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इसकी स्थापना तत्कालीन गवर्नर जनरल द्वारा किया गया था। यस, बिल्कुल सही, ये वाला तो सही है हमारा छियानवे का। तो इसकी स्थापना तत्कालीन नहीं दोस्तों, गवर्नर जनरल सही, ये गलत हो जाना चाहिए, क्योंकि जो गवर्नर जनरल तो वो था एक तरह से, गवर्नर डलहौजी था, उसका शासनकाल था, लेकिन जो वो डिस्पैच मतलब है, इसकी स्थापना एक मतलब एक ब्रिटिश अधिकारी था दूसरा दोस्तों, वो किया था। तो ये ये वाला बात ये वहां का गवर्नर नहीं किया था, तो ये बात यहाँ पर ये गलत हो गई, क्योंकि तत्कालीन गवर्नर के द्वारा नहीं किया गया था, ये बात यहाँ पर गलत है। तो वो उस समय का वो सचिव था, मतलब मतलब उसका नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन ब्रिटिश जनरल गवर्नर जनरल नहीं था, बल्कि वो सचिव था उस समय का। तो वही कि आप लोग हो सकता है नाम जानते होंगे, तो ये सचिव था, ये गलत हो जाएगा। इसने अंग्रेजी शिक्षा को शक्ति से बढ़ावा दिया तथा प्राथमिक स्तर पर स्थानीय भाषा की शिक्षा पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास किया। तो नहीं दोस्तों, ये सख्ती से नहीं लागू किया गया था और स्थानीय भाषा को दबाने को भी ये नहीं किया गया था, तो ये बात भी गलत लिख दिया है इन्होंने, इतना ज्यादा दमन नहीं किया था, तो ये इसलिए इसे मैग्ना कार्टा बोला जाता है शिक्षा का। तो ये हमारा छियानवे का डी हो जाना चाहिए, यानी कोई भी सही नहीं है। आगे देखें हम लोग ये सत्तानवे में अलाउद्दीन खिलजी का राजत्व सिद्धांत, अलाउद्दीन खिलजी का राजत्व सिद्धांत के संदर्भ में कौन सा कथन सही है ये बताइए और सही उत्तर दीजिए, कौन सा उत्तर सही होगा। तो इसमें पहले वाले में अगर हम लोग देखेंगे तो अलाउद्दीन ने दैवी शक्ति पर आधारित राजत्व की संकल्पना की थी। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो है हमारा ये गलत हो जाएगा कि अलाउद्दीन ने दैवी शक्ति पर आधारित राजस्व संकल्पना नहीं किया था। अलाउद्दीन ने एक मानवीय प्रवृत्तियों के आधार पर राजसत्ता का अवधारणा बनाई थी। तो ये वह राजसत्ता में विश्वास करता था जो उसके अस्तित्व से खुद उठाए गए थे। तो ये वाला बात यहाँ पर वो ये दैवी शक्ति पर आधारित नहीं थी उसकी, तो ये वाली बात गलत हो गई। दूसरी कह रहे हैं अलाउद्दीन ने यामनी उल खिलाफत की उपाधि धारण की थी। तो यामनी उल खिलाफत की उपाधि धारण की थी, यस, ये दोनों बात ये ये भी दो वाला सही है। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा सी हो जाएगा, केवल दो। अट्ठानवे में अगर हम लोग देखें तो एक तरफ हमें सूची में दिया है विभाग और दूसरी तरफ विभाग से संबंधित अधिकारी, तो वो हमें मिलाकर बताना है कौन सा हमारा सही होगा। तो चलें हम लोग तो यहाँ पर बताते हैं। यहाँ पर एक चीज आपको बहुत ही अच्छे से याद होगा, यहाँ पर आता भी होगा, बारीद ए मुमालिक एक गुप्तचर विभाग था यहाँ पर, तो खुफिया एजेंसी, आज के समय का जो खुफिया एजेंसी उस टाइप का था। और दीवान ए रियासत, तो दीवान ए रियासत था, ये बाजार नियंत्रण था दोस्तों, अलाउद्दीन ने लाया था कि बाजार की चीजें बहुत महंगी न हो पाए, जिससे उनको सैनिकों को ज्यादा पेमेंट न देना पड़े, क्योंकि बाजार चीजें सस्ती रहेंगी तो अपने सैनिकों को कम पेमेंट देकर भी काम करवाएगा। तो ये बाजार नियंत्रण प्रणाली थी एक दीवान ए रियासत। तो ए वाला हमारा चार पे गया, तो ए वाला बारी पे ममालिक गुप्तचर विभाग, ए वाला चार पे यहाँ कहीं नहीं दिया है दोस्तों, शायद ये क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी हमें लग रही है। और सी वाला दो पर जाएगा, तो सी वाला दो पर देख रहे हैं कहाँ है, सिर्फ यही है और कहीं नहीं है। तो इस हिसाब से हम यही कह सकते हैं हमारा आंसर यही होगा। और दोस्तों यहाँ गड़बड़ी क्या दे दिया है, अच्छा अच्छा मैं गड़बड़ मिला ही दिया हूँ, सॉरी सॉरी, ये गुप्तचर विभाग था ना, मैंने गुप्तचर पर उसको मिला दिया। तो ये बारीद ए मुमालिक ये गुप्तचर विभाग था, और ये तो आ जाएगा यहाँ पर बाजार नियंत्रक पर, तो यानी ए वाला तीन, सी वाला दो, तो जो है यही बी वाला होगा। तो आंसर ये मैंने टिक सही लगाया था इस ये दो वाले एलिमिनेशन के हिसाब से, यानी ये दीवान रियासत के हिसाब से लगाया था, तो सही हो गया था। तो ये हुआ यहाँ पर। अब हम लोग यहाँ देखते हैं ये वाले में, जैसे यहाँ तो ये हो गया, हमें मालूम चल गया। अब ये सी बी वाला जो है वो एक पर चलाएगा, शाहना ए मंडी बाजार अधीक्षक था, ये हो जाएगा, और मुनहियान ये तो गुप्तचर हो जाएगा एक तरह का। तो इसमें हम लोग अगर क्लेरिफाइड कर रहे हैं यहाँ पर, तो उस क्लेरिफाइड के माध्यम से हम लोग यहाँ देखें तो ये हमारा ये ऑप्शन वाला ये सही होना चाहिए। तो इस आधार पर हम लोग कह सकते हैं ये सब चीजें यहाँ पर सही हैं।
आगे अगर हम लोग देखते हैं यहाँ से ये 99 वाले में, तो एमबीटी के संदर्भ में आपको जो है कुछ कथन्स दिए गए हैं मोहम्मद बिन तुगलक के संदर्भ में। तो ये वाला हमें बताना है इसके संदर्भ में पढ़कर कि कृषि सुधार के समय यानी एमबीटी के कृषि सुधार जो किया था उन्होंने, उसके संबंध में हमें बताना है कि कौन सा यहाँ पर ये सही है और हमें उसमें करेक्ट आंसर के बारे में बताना है। तो जिस तरह से हम यहाँ पर देखते हैं पहले वाले में एमबीटी ने दीवान एक कोही की स्थापना किया था, एक तरह के एक कृषि विभाग था, यस ये बिल्कुल सही है 99 का। और दूसरे वाले में इसने दोआब के क्षेत्रों में भूमि कर वृद्धि की जो उपज का 33% तक था। तो दोस्तों ये दूसरे वाला बात, जो पहला वाला तो सही है और दूसरा वाला जो बात यहाँ पर की जा रही है तो दूसरा वाला ये गलत हो जाएगा। इन्होंने भूमि कर में वृद्धि की जो कह रहे हैं उपज का 33% तक था, तो ये वाली बात यहाँ पर ये गलत हो जाएगी। तो हमारा आंसर जो होगा 99 का वो केवल बी हो जाएगा, यानी केवल एक सही है। तो ये वाला आप लोग जानते हैं फेमस फैक्टर है ये। तो हम लोग अब 100 पे अगर देखें तो 100 पे आपको जो दिख रहा है यहाँ पर ये 100 वाले में, तो किस शासक ने रैयत ए आला की उपाधि धारण की थी? तो रैयत ए आला की उपाधि धारण करने वाला कौन सा शासक था, तो ये हमें बताना है। सिंपल सा क्वेश्चन नंबर 100 में वो खिज्र खान, विकल्प नंबर बी हो जाएगा हमारा ये खिज्र खान। तो खिज्र खान ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं किया था, उन्होंने रैयत ए आला की उपाधि धारण किया था। तो आगे देखें हम लोग अब ये 101 में जो हमें पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से किस शासक ने स्वयं को सुल्तान घोषित किया और अपने नाम का खुतबा पढ़वाया? तो किसने करवाया? ये मुबारक शाह ने, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। खिज्र खान के बाद उसका बेटा, ये अभी जो खिज्र खान आपने पढ़ा तो उसका बेटा था ये मुबारक शाह। आगे देखें हम लोग 102 में निम्नलिखित में से कौन सा सुल्तान गुलरुखी उपनाम से, गुलरुखी उपनाम से कविताओं की रचना करता था? तो गुलरुखी उपनाम से ये कौन सा, ये मतलब गुलरुखी टाइटल के नाम से यानी उपनाम के नाम से कविताओं को रचना करता था, तो कौन था ये? यहाँ पर आपको चार नाम मुबारक शाह, बहलोल लोदी, अलाउद्दीन आलम शाह या सिकंदर लोदी। तो सिकंदर लोदी करता था दोस्तों, विकल्प नंबर डी हो जाएगा हमारा। आगे अगर हम लोग देखें 103 में, तो कह रहे हैं यहाँ पर देखें, सिंपल सा प्रश्न है ये।
कौन सा सुमेलित नहीं है? चार दिए हैं, तीन सही है, एक गलत उन्होंने मिला दिया है, उसी गलत वाले को हमें पकड़ना है। तो देखें, पहला अगर हम लोग देखते हैं तो पहले वाले में हमें क्या कह रहे हैं, तो दीवान एक कजा, ये क्या था? दीवान एक कजा, ये दोस्तों क्या था? ये यह एक न्याय विभाग था, तो यह एक न्याय विभाग था, ये सही है। दबीर ए मुमालिक, तो दबीर ए मुमालिक मुख्य सचिव थे, ये भी सही है। नायब ए वजीर, तो नायब ए वजीर थे, ये एक उप वजीर थे, ये ये भी सही है। तो हमें जो पहले तीन सही हो गए तो इसका मतलब एक ही गलत होना है, वो भी चौथा होगा। हमें आता हो या नहीं आता हो, हम लोग कह देंगे, बड़े गर्व से कह देंगे कि हाँ यही सही है, मतलब क्वेश्चन का आंसर सही है। आपसे पूछा है कि सुमेलित नहीं है, तो यही वाला सुमेलित नहीं था। तो यहाँ पर जो दिया है एक काजी का प्रधान, एक जो काजी का प्रधान होता है दोस्तों, तो ये वाला ये अखूर बक नहीं था, तो यही वाला हमें यहाँ पर दिया है, यहाँ विकल्प नंबर डी वाला यही गलत है। तो हम लोग आगे देखते हैं अब ये 104 में तो एक दे दिया हमें प्रमुख कारखाने दे दिया है, तो एक हमें प्रमुख कारखाना दे दिया है, दूसरी तरफ उसका उत्पादन दे दिया है। तो किस कारखाने में क्या उत्पादन होता था ये हमें बताना है। तो हमें अच्छे से बताना है, यहाँ पर अच्छे से विकल्प पढ़ेंगे तो हमें पता चल जाएगा यहाँ। तो आलम खाना, आलम खाना में शाही प्रतीकों और राजचिन्हों का उत्पादन होता था। नाम में ही लग रहा है आलम खाना, तो शाही प्रतीक और राज्य का चिन्ह, यस ये वाला यानी ए वाला दो पर आएगा, तो ए वाला दो पर आएगा, इसका मतलब इसको इसको हम लोग हटा दें, या तो आंसर ये होगा या तो ये होगा। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं, यहाँ जो एक फराश खाना नाम दिया है, यहाँ फराश खाना में कालीन उत्पादन होता था, तो ये चला आएगा आपका एक के पास, ये कहाँ आ जाएगा, एक के पास आ जाएगा, यानी डी वाला एक के पास आएगा। तो डी वाला एक कहाँ है, ये यहाँ है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं हमारा आंसर ये होगा। अब हम कह सकते हैं ये जामदार खाना में उच्च गुणवत्ता वाले कपड़ों का निर्माण होता था, तो ये सही है। उच्च गुणवत्ता वाले कपड़ों का निर्माण यहाँ नहीं दिया है क्या?
ये, ये हाँ अच्छा है, सीधा सीधा ही है। और एक है रिकाब खाना में शाही अस्तबल, अस्तबल मतलब जहाँ घोड़े रहते हैं, घोड़ों के संबंधित उपकरण। सही है सब। आगे देखें, 105वें में हमसे जो पूछ रहे हैं, 105वें में निम्नलिखित में से मिलिंद पन्हों के संदर्भ में कौन सा सही है? तो मिलिंद पन्हों के संदर्भ में हमारा कौन सा कथन सही है ये बताकर हमें बताना है और हमें अच्छे से उत्तर देना है। तो मिलिंद पन्हों के संदर्भ में कौन सा आंसर हमारा सही होगा? तो इसमें दोस्तों आप लोग जानते हैं मिलिंद पन्हों में तो यहाँ यूनानी राजा मिनांडर प्रथम और बौद्ध भिक्षु नागसेन के बीच संवाद है मिलिंद पन्हों में, यही है। तो विकल्प नंबर बी जो हमारा 105 में यही बी है, यही बी हमारा होना चाहिए। तो आगे देखें हम लोग, एक बौद्ध ग्रंथ है, इसमें यही चर्चा है, डिबेट है एक तरह का। आगे देखें तो निम्नलिखित में से पूर्व मीमांसा दर्शन के अनुसार वेदों से संबंधित कौन सा कथन सही है? तो पूर्व मीमांसा दर्शन एक तरह का ये दर्शन है, इसके अनुसार वेदों का संबंध में कौन सा कथन सही है? तो पूर्व मीमांसा जो कहता है दोस्तों, ये कहता है कि वेद शाश्वत हैं और समस्त ज्ञान उसमें समाया हुआ है। तो विकल्प नंबर ए हो जाएगा हमारा। तो, तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर लगभग ये देख लिए पूरा। तो मतलब अभी हम लोग मॉडर्न इंडिया देखे थे पहले, क्योंकि डेढ़ सौ प्रश्नों की एक टेस्ट सीरीज है। डेढ़ सौ प्रश्नों की इस टेस्ट सीरीज में हम लोग पहले वाले में मॉडर्न इंडिया देखें, मॉडर्न इंडिया, और दूसरे वाला आज जो अभी मैंने जो भी बना रहा हूं इसमें जो है एक मेडिवल इंडिया थी, यानी मध्यकालीन भारत। अब हम लोग इसको सोच रहे हैं तीसरे पार्ट में बनाएं, क्योंकि पहले पार्ट में ये था, दूसरे में ये हो गया, और तीसरे पार्ट में जो एंशियंट से संबंधित हमारा प्रश्न आ रहा है, तो एंशियंट से संबंधित हमारा जो प्रश्न है इसको हम लोग सोच रहे हैं तीसरे पार्ट में करें अच्छे से, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है तो आप लोग पूरा देखते नहीं और उसका हमें नुकसान बहुत उठाना पड़ता है। तो आप लोग को भी आसानी रहेगा, हमें भी। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जस्ट इसी के बाद अपलोड किया जाएगा ये तीसरा पार्ट। तो विकल्प नंबर हमारा ये, ये, ये तीसरा वेट करिएगा, इसी के बाद आएगा। एंशियंट से संबंधित सारे के सारे प्रश्न होंगे। तो चले हम लोग, ये पूरा हो जाएगी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।